नमस्कार मित्रों, आज हम पढ़ेंगे Sachchidanand heeranand वात्स्यायन agyay की दो कविताएँ, yeh deep akela और Maine Dekha ek boond. आप देख रहे हैं ज्ञान का प्रकाश Cbse Hindi with MathuraDas। आज हम पढ़ रहे हैं antraa, जो कि कक्षा बारह की hindi ऐच्छिक की पाठ्य पुस्तक है। इसका kavita खंड जो दो भागों में बटा है, आधुनिक और प्राचीन। आधुनिक जो भाग है उसका तीसरा पाठ है agyay जी की दो कविताएँ, yeh deep akela और Maine Dekha ek boond. देखते हैं सारांश। Maine Dekha ek boond. प्रस्तुत kavita में कवि ने बूंद के माध्यम से मानव जीवन के प्रत्येक क्षण को महत्वपूर्ण और अर्थपूर्ण बताया है। इस kavita के माध्यम से agyay जी ने समुद्र से अलग होती बूंद की क्षणभंगुरता अर्थात क्षण में समाप्त होने का वर्णन किया है। यह क्षणभंगुरता बूंद की है, समुद्र की नहीं। कवि समुद्र के किनारे बैठे हुए देखता है कि समुद्र की लहरों से उछली एक बूंद क्षण भर के लिए ढलते सूरज के आग जैसे रंग की लाल हो जाती है। क्षण भर का यह मोहक दृश्य देखकर कवि के मन में एक दार्शनिक विचार उत्पन्न होता है। उसे अनुभव होता है कि विराट समुद्र से अलग हुई छोटी सी बूंद भी क्षण भर के लिए विशेष सौंदर्य से परिपूर्ण होकर अपना अस्तित्व कैसे बना लेती है। यद्यपि वह एक पल बाद ही अपना अस्तित्व खो देती है, परंतु विराट समुद्र के सामने बूंद का अलग दिखना नष्ट होने के बोझ से मुक्ति का एहसास है। प्रस्तुत kavita के माध्यम से कवि ने जीवन के प्रत्येक क्षण को महत्व दिया है, साथ ही उसकी क्षणभंगुरता क्षणभंगुरता को भी प्रतिस्थापित किया है। कवि इस kavita के माध्यम से यह संदेश देता है कि जीवन की सार्थकता इसी में है कि वह छोटा होते हुए भी अपनी मेहनत के दम पर विशेषताओं से भरा हुआ हो। इसके पीछे का दर्शन यह है, जैसे परमात्मा में से आत्मा अलग होती है, अपना अस्तित्व बनाती है और फिर दोबारा परमात्मा में मिल जाती है, वही चीज़ यहाँ पर दिखाई गई है। परमात्मा को समुद्र के समान विशाल दिखाया गया है और आत्मा को एक क्षण के लिए उत्पन्न होने वाली एक बूंद के समान कहा गया है। अगली kavita है yeh deep akela. देखते हैं सारांश। प्रस्तुत काव्यांश में व्यक्ति के प्रतीक के रूप में एक ऐसे दीपक को चित्रित किया गया है जो प्रेम और गर्व से भरा हुआ है। वह अपने मद अर्थात अहंकार में चूर है, किंतु अकेला भी है। कवि का मानना है कि अहंकार हमें अपने लोगों से अलग कर देता है। वह आह्वान करता है कि इस अकेले दीपक को भी दीपों की पंक्तियों में शामिल कर लो। पंक्तियां रूपी समाज में शामिल होने पर, पंक्ति रूपी समाज में शामिल होने पर इस दीपक अर्थात व्यक्ति की महत्ता और सार्थकता बढ़ जाएगी। दीपक यहाँ किसका प्रतीक है? व्यक्ति का प्रतीक है और वह प्रेम से भरा हुआ है, अब क्योंकि उसमें योग्यता है इसलिए वह गर्व से भरा है। उसकी योग्यता को हम अपने साथ जोड़कर समाज के कल्याण के साथ, कल्याण के लिए प्रयोग कर सके, यही कहा गया है। यह दीपक अनेक गुणों और शक्तियों से परिपूर्ण है। इसकी व्यक्तिगत सत्ता भी कुछ कम नहीं, फिर भी पंक्ति की तुलना में वह अकेला है। दीपक का पंक्ति या समूह मिल जाना उसकी सत्ता का सर्वभौ सार्वभौमिकरण अर्थात पूरी पृथ्वी के लिए जो एक समान हो, है ना, या प्रयोग किया गया हो, जो पूरी पृथ्वी पर लागू हो, व्यक्ति की शक्ति का किसी बड़े समाज का अंग बन जा अंग बन जाना, पूरी पृथ्वी का, है ना, या बड़ी समाज का। इस प्रकार व्यक्ति समाज में मिलकर ही अपने लक्ष्य और उद्देश्यों को सबके साथ मिलकर पूरा करता है। व्यक्ति सर्वशक्तिमान और सर्वगुण संपन्न होकर भी अकेला कुछ नहीं, समाज में मिलकर समाज के साथ रहकर ही और समाज को मजबूत करके ही वह राष्ट्र को मजबूत कर सकता है। इस कविता के माध्यम से कवि ने व्यक्तिगत सत्ता को सामाजिक सत्ता के साथ जोड़ने पर बल दिया है। दीपक का पंक्ति में विलय होना व्यक्ति का समाज में विलय होना है। इसी में दीपक की सार्थकता है और व्यक्ति की भी। यहाँ दो कविताएं देखते हैं, Maine Dekha ek boond और yeh deep akela. जब हम पहले देखते हैं तो एक छोटी सी बूंद अपना अस्तित्व बनाती है, लेकिन देखेंगे अगर वही अपने आप में घमंड पैदा कर दे तो वह एक दीप के समान हो जाती है। तो दोनों कविताओं को हम एक साथ जोड़ के देखेंगे, ठीक है। तो पहले पढ़ते हैं Maine Dekha ek boond. प्रसंग प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक antraa भाग दो में संकलित कविता Maine Dekha ek boond से ली गई है। इसके रचयिता सुप्रसिद्ध कवि Sachchidanand heeranand वात्स्यायन agyay जी हैं। इन पंक्तियों में आपने सागर के जल से अलग प्रतीत होती एक बूंद बूंद की क्षणभंगुरता को व्यक्त किया है। कवि यह दर्शाना चाहता है कि जीवन की नश्वरता के बावजूद जीवन का प्रतिक्षण महत्वपूर्ण है। देखते हैं पंक्तियां। Maine Dekha ek boond सहसा उछली सागर के झाग से, रंग गई क्षण भर ढलते सूरज की आग से। मुझको दीख गया सूने विराट के सम्मुख, हर आलोक छुआ अपनापन है उन्मोचन नश्वरता के दाग से। देखते हैं vyakhya. कवि एक शाम सागर के किनारे बैठा देखता है कि सागर की लहरों के झाग से अचानक एक बूंद उछली और वह क्षण भर के लिए ढलते सूरज के रंग जैसी लाल रंग की हो गई, अर्थात अस्त होते सूर्य की लालिमा से उसका रंग बिल्कुल लाल हो गया। यह दृश्य देखकर कवि के मन में विचार आया कि विराट समुद्र के सम्मुख क्षण भर को भी अलग दिखना नश्वरता अर्थात नाश होने वाला जो होता है से मुक्ति का एहसास है। यानी हर व्यक्ति को जो है एक दिन मरना ही है, वह जीवन जो है नश्वर है, है ना। लेकिन एक क्षण के लिए भी हम अपने व्यक्तित्व को लोगों के सामने प्रस्तुत कर पाएँ तो यही उस नश्वरता से मुक्ति का एहसास होता है। बूंद के समान ही विराट से अलग होकर अस्तित्वमान हुआ व्यक्ति नाशवान होने की प्रकृति के बंधन में तो बन जाता है, परंतु उसकी पृथक सत्ता की अनुभूति उसे नष्ट होने के भाव से मुक्ति दिलाती है। अर्थात व्यक्ति अपनी व्यक्तिगत पहचान एक क्षण के लिए भी संसार के सामने प्रस्तुत कर दे तो वे इस पूरे संसार में अपनी अलग पहचान बना लेता है। अपने कार्यों के कारण ही नाशवान होकर भी व्यक्ति युगों युगों तर युगों युगों तक पहचाना जा सकता है। उस एक क्षण को कवि ने महत्व दिया है। देखते हैं क्या है विशेष इस कविता में। लाक्षणिकता है। जो हम कोई कविता पढ़ते हैं तो उसमें तीस तर, तीन तरह के शब्द शक्ति होती है, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। ये आपने पढ़ा होगा और विस्तार से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें लाक्षणिकता है तो इसका क्या अर्थ है। अभिधा जो छोटे बच्चों की कविताएं होती हैं जिनमें सामान्य अर्थ निकलता है, लक्षणा में विशेष अर्थ निकलता है, और जो व्यंजना होती है वह समझना बहुत कठिन होता है, वह और ज़्यादा गौण रचना होती है, उस उसमें जो भी चीज़ दी होती है उनका और अर्थ निकलता है और तब जाके अर्थ निकल, जैसे बहुव्रीहि समास होता है उसमें देखते हैं, उसी तरह से कविता में भी शब्द शक्ति होती है। अभिधा, लक्षणा, व्यंजना। व्यंजना जो सबसे जो है महत्वपूर्ण होती है और अभिधा जो सबसे सामान्य होती है, सबसे ज़्यादा सरल होती है, और यहाँ पर लक्षणा शक्ति है, इसलिए इसमें लाक्षणिकता है। भाषा सरल, सजीव और प्रवाहमयी है। शब्दों का चयन सुंदर ढंग से हुआ है। आप जब भी कभी आप पेपर में लिखेंगे तो ये दो तो लाइन आप जरूर याद कर लें, भाषा सरल, सजीव और प्रवाहमयी है और शब्दों का चयन सुंदर ढंग से किया हुआ है। दो आप विशेषताएं तो बड़े आराम से हर किसी में लिख सकते हैं। बूंद और सागर को प्रतीक के रूप में प्रयोग किया गया है। आत्मा परमात्मा का दर्शन देखने को मिला है। अब देखते हैं दूसरी कविता, yeh deep akela. प्रसंग देखते हैं। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक antraa भाग दो में संकलित कविता yeh deep akela से उद्धृत है। इसके रचयिता कवि Sachchidanand heeranand वात्स्यायन agyay जी हैं। कवि ने स्नेह और गर्व से भरे दीप को पंक्ति में शामिल करने का अनुरोध किया है। यह दीप शक्ति संपन्न और सर्वगुण संपन्न होकर भी अकेला है। कवि द्वारा व्यक्ति को दीप के प्रतीक के रूप में प्रस्तुत करते हुए उसकी व्यक्तिगत सत्ता को सामाजिक सत्ता के साथ जोड़ने का आह्वान किया गया है। देखते हैं पंक्तियां। yeh deep akela स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यह जन है गाता गीत जिन्हें, फिर और कौन गाएगा, पंडुब्बा ये मोती सच्चे, फिर कौन कृति लाएगा। यह समिधा ऐसी आग हटीला बेला सुलगाएगा। यह अद्वितीय, यह मेरा, यह मैं स्वयं विसर्जित, yeh deep akela स्नेह भरा हे गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। देखते हैं vyakhya. कवि कहता है कि yeh deep akela है, वह स्नेह और गर्व से भरा अपने अहंकार की मस्ती में चूर है, किंतु वे अकेला है। इसलिए लेखक का मन है कि उसे भी पंक्ति में शामिल कर लेना चाहिए। इससे उसकी व्यक्तिगत सत्ता सामाजिक सत्ता में बदल जाएगी। यह गीत गाता हुआ मनुष्य है, उसे अपनी अपनी समूह में शामिल कर लो, अपने समूह में शामिल कर लो। यहाँ उदाहरण दिए गए हैं कि वह कौन कौन हो सकता है। समाज में हम किन किन लोगों को देखते हैं जो गीत गाते हैं, जो मोती ढूंढ कर लाते हैं, जो हवन के समान स्वयं को त्याग कर लोगों के लिए भला करते हैं। तो यहाँ उदाहरण दिए गए हैं, वे उदाहरण पढ़ेंगे। यह गीत गाता हुआ मनुष्य है, इसे अपने समूह में शामिल कर लो, नहीं तो इन गीतों को कौन गाएगा। यह जल में गोता लगाने वाला गोताखोर है जो सच्चे मोती निकाल कर लाता है, नहीं तो कौन उन मोतियों को ढूंढ कर लाएगा। यह यज्ञ की हवन सामग्री है, हठपूर्वक ऐसी अग्नि कौन प्रज्वलित कर पाएगा। अतः समाज में इन्हें सम्मिलित कर लेने पर समाज का ही लाभ है, इसके जैसा कोई दूसरा नहीं। इसमें स्वाभिमान तो है, परंतु यह अपने अभिमान का त्याग भी कर चुका है, अर्थात इसकी अपनी अलग सत्ता होते हुए भी इसका उद्देश्य सामाजिक सत्ता में विलय होना है। यानी स्वाभिमान तो है, अपने जो अंदर का जो अभिमान होता है स्वयं के होने का, वह तो है, जो कि होना भी चाहिए, लेकिन उसके अंदर अब अहंकार नहीं है। इसने उस अहंकार को त्याग दिया कि मैं ही ये सब कुछ कर सकता हूँ, यह अहंकार होता है, इसे वह उसने त्याग दिया है, लेकिन वह भी कर सकता है, यह उसका स्वाभिमान है। तो स्वाभिमान तो है, लेकिन उसने अभिमान को अर्थात अहंकार को त्याग दिया है। इसकी अपनी अलग सत्ता होती हुई भी इसका उद्देश्य सामाजिक सत्ता में विलय होना है। यह दीपक स्नेह से भरा हुआ, गर्व से भरा हुआ, अहंकार के नशे में चूर है, फिर भी यह अकेला है। इसको पंक्ति में शामिल कर लो, अर्थात व्यष्टि यानी व्यक्तिगत इकाई को, सिंगल यूनिट को समझते हैं आप, सिंगल यूनिट, व्यष्टि व्यक्तिगत इकाई का समष्टि माने टोटल यूनिट में है ना, समग्र इकाई में विलय कर लो, अर्थात व्यष्टि यानी व्यक्तिगत इकाई का समष्टि अर्थात समग्र इकाई में विलय कर लो। अब देखते हैं दूसरी दूसरी पंक्तियां। यह मधु है स्वयं काल की मौना का युग संचय, यह गौरस जीवन कामधेनु का अमृत पूत पय, यह अंकुर फोड़ धरा को रवि को तख्ता निर्भय, यह प्रकट स्वयं स्वयंभू ब्रह्म अयुत, इसको भी शक्ति को दे दो। Yeh deep akela स्नेह भरा है घर भरा गर्भ भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। देखते हैं vyakhya. कवि कहता है कि ये काल की टोकरी में युग युग से स्वयं एकत्रित होने वाला मधु है। अब यहाँ पर देखते हैं, वहां उदाहरण दिए गए कि किस किस प्रकार के कौन कौन सी योग्यताएं वाले लोग होते हैं जिनको आपको पंक्ति में अर्थात समाज में लेना है, और यहाँ उसकी उसके गुण बताए गए हैं, किस किस तरह के गुण वाले व्यक्ति होते हैं जिनकी शक्ति का प्रयोग हम अपने जो है उनकी शक्ति और उनके गुणों का प्रयोग हम अपनी समाज को सुदृढ़ करने के लिए कर सकते हैं। तो देखते हैं, कवि कहता है कि यह काल की टोकरी में युग युग से स्वयं एकत्रित होने वाला मधु है। मधु माने शहद है। यह एक ऐसा दूध है, यह दूध है, कैसा दूध है जो जीवन रूपी कामधेनु का देवपुत्र पे, अर्थात देव पुत्र जो होते हैं वो जो पीते हैं उसके समान अमृत है। कामधेनु का जो दूध होता था वह देवपुत्र पीते थे, है ना, देवताओं के पुत्र, जो कि अमृत के समान है। यह भी अंकुर है जो धरती को फोड़कर बिना डर के सूर्य को ताकता है। यह प्रकृति के अनुरूप स्वयंभू अर्थात स्वयं पैदा होने वाला ब्रह्म और सर्वथा पृथक है। इसको भी शक्ति को दे दो, अर्थात यह है कि इस व्यक्ति में सारे गुण व शक्ति हैं, वह स्वयं में पूर्ण भी है, फिर भी समाज के साथ ही उसके मिल जाने पर समाज मजबूत हो सकता है, समाज शक्तिशाली हो सकता है। यह दीप अकेला है, स्नेह और गर्व से भरा है, अहंकार में चूर है, परंतु इसको भी पंक्ति में ले लो, अर्थात इसे भी समाज में शामिल कर लो। अब अंतिम पंक्तियां हैं। यह वह विश्वास नहीं जो अपनी लघुता में भी कांपा, वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा। गुस्सा, अपमान, अवज्ञा के धुंधलाते कड़ुए तम में यह सदा द्रवित चिर जागरूक अनुरक्त नेत्र, उलंब बाहु यह चिर अखंड अपनापा। जिज्ञासु प्रबुद्ध सदा श्रद्धा में इसको भक्ति को दे दो। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि उसके कौन कौन से गुण हैं वह दिखाए गए हैं। प्रस्तुत पंक्तियां में कवि कहता है कि दीप रूपी व्यक्ति उस विश्वास का रूप है जो अपने छोटे होने के बावजूद कांपता नहीं। यह वह पीड़ा है जिसके दर्द की गहराई को उसने स्वयं ही नाप लिया है। अर्थात दीप रूपी व्यक्ति पूर्ण आत्म आत्मविश्वास से भरा हुआ है और उसमें इसमें दुख को सहने का साहस है। निंदा और अपमान की कठोर अंधकार में भी यह करुणा से भरा हुआ है। दीर्घकाल से यह जागरूक है, अनुराग युक्त नेत्रों वाला है तथा इसके नेत्रों में प्रेम है। सबको अपनी बाहों में भरने के लिए यह तैयार रहता है और आत्मीयता से भरा हुआ है। यह ज्ञान की प्राप्ति के लिए उत्सुक, जागृत और श्रद्धा युक्त है। ज्ञान को प्राप्त करना चाहता है, उसके लिए उत्सुकता है, इसमें जागृति है और यह श्रद्धा रखता है। इसको भक्ति को दे दो। यह दीप अकेला है, स्नेह गर्व और अहंकार से भरा है, इसको भी पंक्ति को दे दो। तात्पर्य यह है कि दीपक दीपक रूपी उस व्यक्ति में सभी अच्छे गुण भरे हुए हैं, इसलिए उसे अपने समूह में, समाज में सम्मिलित कर लेना चाहिए। इससे समाज में सद्गुणों की वृद्धि होगी और समाज मजबूती, समाज में मजबूती आएगी। तो यह था, यह थी कविता yeh deep akela. देखते हैं क्या है इसमें विशेष। दीपक का, दीप को प्रतीकात्मक रूप में चित्रित किया गया है। व्यक्ति के रूप में, व्यक्ति के प्रतीक के रूप में किसको चित्रित किया गया है? दीप को या दीपक को। भाषा इसमें तत्सम प्रधान व लाक्षणिकता लिए हुए हैं। शब्दों का चयन अत्यंत सटीक है। व्यक्तिगत सत्ता की जगह सामाजिक सत्ता को महत्व दिया गया है। व्यक्ति का समाज में विलय समाज और व्यक्ति दोनों के लिए ही उचित है। तो यह था आज का पाठ Sachchidanand heeranand वात्स्यायन agyay की दो कविताएं, yeh deep akela, Maine Dekha ek boond. आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। आप देख रहे थे अपना प्रिय चैनल ज्ञान का प्रकाश Cbse Hindi with MathuraDas। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। हमारे वीडियो को अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को फॉलो कीजिए, अन्य लोगों को भी प्रोत्साहित कीजिए जिससे हमारा प्रोत्साहन भी बढ़े। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।